कमपणी के प्रकार को यहां पर हम कमपणी अधिन्यव 2013 के अंतरगत जो रिजिस्टर्ड निएम है उसके अंतरगत देखेंगे तो यहां पर हम कमपणी को सायूक्त पुण्जी वाली जो कमपणी होती है जिन्हें हम जॉइंड स्टॉक कमपणी कहते हैं। कुछ हम यहाँ पर तीन भागों में बाढ़ कर इसका अध्यन करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं असी मिद कंपनी याने की अनलिमिटेड कंपनी जिसका निर्माण धारा दो 21 के अनुसार होता है और तीसरी तीसरा जो इसका प्रकार है वो है अंशो द्वारा सीमित कंपनी कंपनी लिमिटेड बाइशेयर जिसका निर्मान धारा 22 के अंतरगत होता है अब इसके अंतरगत भी कुछ वरगी करण होते है जैसे हम कहा है कि जो अंशो द्वारा सीमित कं इसको भी कुछ अलग-अलग भागों में विभक्ति किया जा सकता है जिसरी निजी कंपनी जिसे हम कहते है प्राइविट निर्मान कंपनी किनिया क्मपनी के अंतरगत किया ता व्यंगिक का है тाइश dalam आज नोगे लुज्त-विस्त्रिती डीए पिश्यख्राज वर कौन से निजी कंपनी के जब हम बात करते हैं तो इसके बारे में हमको ये जान लेना जरूरी है कि निजी कंपनी जो है वो भारती कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 268 के अनुसार इसके स्थापना होती है और यहाँ पर निजी कंपनी का अर्थ एक ऐसी कंपनी से है जिसकी चुक्ता या प्रदत अंशुपूंजी जो है वो एक ला कि ये जो निजी कंपनी या होती है वो कुछ कारे करती है जिनिम कुछ बिंदो के अधार पर या जानेंगे तो सबसे पहला इसका कार है कि अपने अंशों के हस्तांतरन पर ये ड्रोक लगा देती है जिसे हमने जाना कि अंश जो होते वो हस्तांतरनी होते हैं अंश हस्तांत कि अपने सदस्यों की अधिक्तम संख्या को ये 200 तक सिमित रखती है जैसे कि हमने पहले भी जाना कि मिनिमम दो और मैक्सिमम जो इसके सदस्यों की संख्या होती है वो 200 तक ही सिमित हो सकती है तीसरा हम इसकी बारे में जानने कि अपने अंशो और रिंड पत्रों को क्रह करने के लिए जनता क्वामंत्रित नहीं करती है और साथ में कम से कम दो सदस्य होने चाहिए इसके लिए मिनिमम स्टार्ट करने के लिए कम से कम दो सदस्य को होना चाहिए साथ ही हम इसकी बारे में देखते हैं कि जब इस कंपणी का नाम लिखा जाता है किसी भी प्रलेक में, किसी भी दस्ता वेज में तो नाम के आगे private श्रब्द लगाना बहुत जरूरी होता है तो ये हमने निजी कमपनी के बारे में जाना अब हम देखते हैं कि सारवजिनेक कमपनी याने कि पबलिक कमपनियां क्या है 하ं तो यहाँ पर हम देखेंगे कि भारती कमपनी अधिनियम 2013 की धारह 271 की अनुसारिन का निर्मान होता है तो यहां पर हम देखेंगे कि भारती कंपणी अधिनियम 2013 की धारा 271 की अनुसारिन का निर्मान होता है और इसके अंतरकत ये कहा गया है कि जिसके चुकता अंश पुंजी 5 लाक रुपय या फिर अधिनियम द्वारा निधारित जो पुंजी है दोनों में से जो राशी अधि होगी वो मानी जाएगी और दूसरा हम इसकी बारे में कह सकते हैं कि सारवजिनिक कंपनी जो होती है वो सूची बद्ध याने कि लिस्टेड और असूची बद्ध याने कि अनलिस्टेड भी हो सकती है तो यहां पर एक नजर अगर हम इसकी कारों पर डाले तो हम देखते है कि ये कंपनिया क्या क्या कारे कर सकती हैं तो सबसे बेली बात तो यह है कि इसके अंशो का हस्तांतरण जो होता है वो स्वतंतरता पूर्वा किया जा सकता है जिसे कि हमने निजी कंपनियों की दर्शा में देखा कि उनके अंशो के हस्तांतरण पर पूर्टा प्रतिबंध होत आ सकते हैं इसके एक विश्यस्ता ये भी है कि जनता को अंश खरीदने के लिए ये कंपनिया आमंत्रित करती हैं अपने प्रविरण निर्गमित करती हैं और जनता को अपने अंशे अलॉट कर सकती हैं कि साथ में यह देखते कि इनमें सदस्यों का जो दाईद तो होता है उनका दाईद तो जो है वो उनके-द्वारा क्रय किये गए अंशोन तक ही सीमित होता है तो यह हमने जाना पपर्लिक कंपनी के बारे में अब हम देखते हैं तीसरा जो प्रकार है एक व्यक्ति कंपनी वन परसन कंपनी तो यहां पर हम देखते हैं इसके बारे में कि कंपनी अधियम 2013 के नुसारी बताया गया है कि केंद्र सरकार को अधिकरित किया जाता है कि वह एक व्यक्ति कंपनी के स्थापना कर सकती है यानि एक व्यक्ति भी अपने आपको कमपनी की तरह बताकर आप कमपनी की तरह स्थापित करके कारिक कर सकता है दूसरा इसके बारे में हम एक कह सकते हैं कि एक व्यक्ति का मतलब जिसमें किवल एक व्यक्ति ही कमपनी का सदस से होता है इस बात का विश्यास ध्यान रखना है तीसरी बात इसके बारे महत्वण हो सकती है कि इसमें स्थापना के लिए कानूनी आवश्रकता है कानूनी आपचारिकता है जो होती है वो सारी पूर्ण करनी पड़ती है ये जो कमपनियां होती है वो अन्शु द्वारा और गैरेंटी द्वारा सीमित होती हैं साथ ही इनका इनके जो नियूनतम चुकता पुझी होती है वो एक लाख रुपये तक होती है और इनके बारे में यह कहा सकते हैं कि इनका जो उद्देश होता है वो होता है वेवसाइक या चारिटेबल कंपनिया निजी कमपनी और सार्वजनिक कंपनी में अंतर सदस्यों की संख्या के आधार पर निजी कंपनी में सदस्यों के नियूंतम संख्या 2 और अधिक्तम संख्या 200 हो सकती है भारतिय कंपणी अधिनियम 2013 की धारा 268 के अनुसार निजी कंपणी में सदस्यों की संख्या को अब 200 तक कर दिया गया है सारवजनिक कंपणी में सदस्यों की नियूंतम संख्या 7 और अधिक्तम संख्या निर्गमे तंशों की बराबर हो सकती है यह कंपणी सूची बद एवं असूची बद हो सकती है जन्ता को आमंत्रन के आधार पर निजी कंपणी अपने अंशो और रिन पत्रों के बिक्री के लिए जन्ता को आमंत्रित नहीं कर सकती जबकि सार्वजनिक कंपणी अपने अंशो और रिन पत्रों के बिक्री के लिए ज प्रीजरीन कि प्रक्राइब कर देरीव निर्मान के आधार नेजे कंपनी की दशा में अंतर्णियम का बनाना अनिवार है जबकि सार्वजनिक कंपनी की दशा में अंतनियम का बनाना अनिवार नहीं है इसके आभाव में तालिका अके नियम लागू होते हैं प्रविवरंड के नर्गमन के आधार पर एक नीजी कमपनी को प्रविवरंड अत्वा स्थानापन प्रविवरंड नर्गमित करने की आवश्यक्ता नहीं होती जबकि सारवजनी कमपनी के लिए प्रविवरंड के आभाह में स्थानापन प्रविवरंड नर्गमित करना एवम उसे wreckage एव prz लेने के अधिकार का कर सकती है जबकि स्वाइबियोगे कमपनी समय अन्हें करनी का कि वैधिया के औहदार पर निञेर कमपनी के लिए वैधियानी को भुलाना टथा रजिस्टरार के पास वैधानिक रिपोर्ट भेजना आवश्यक नहीं है जबकि सारवजनी कंपनी के लिए वैधानिक सभा बुलाना और वैधानिक रिपोर्ट रिजिस्टरार के पास भेजना अतियावश्यक है इस वैधानिक सभा को व्यवसाय प्रारंब करने के 6 मेनी के अ पर निजे कंपनी में अंशो का हस्तांत्रण स्वतंत्रता पूर्वक नहीं किया जा सकता जबकि सार्वजनी कंपनी में अंशो के हस्तांत्रण पर कोई प्रतिबन नहीं होता नेजे कंपनी की दर्शा में संचालकों की संख्या न्यूंतम दो है एवं नेजे कंपनी बिना केंद्र सरकार की अनुमती के संचालकों की संख्या में वृद्धिक कर सकती है जबकि सार्वजनिक कंपनी में संचालकों की न्यून्टेम संख्या तीन होती है या केंद्रे सरकार की अनमती से ही संचालकों की संख्या में व्रति कर सकेगी संचालकों को रिंड के आधार पर नीजी कमपनी में संचालकों को रिंड देने के लिए केंदर सरकार की पूरु अनुमती लेने की आवश्रक्ता नहीं है जबकि सार्विजनिक कंपनी में संचालकों को रिंड देने के लिए केंद सरकार की पूरू अनुमती लेना आवश्रत है प्रलेख फाइल के आधार पर नीजे कंपनी को रजिस्ट्रार के पास समामेलन के लिए आविदन पत्र के साथ संचालकों के सूची, उनके लिखित सहमती तथा उनके साथ किये गए ठहराव आधी के लिए प्रलेख भेजने की जरूरत नहीं होती जबकि सार्विजनिक कंपनी में रजिस्ट्रार के पास समामेलन के लिए इन सभी प्रलेखों को भेजना जरूरी होता है प्राइवेट या लिमिटेड श्रब्द के प्रयोग के आधार पर निजे कंपनी के लिए अपने नाम के अंत में प्राइवेट कंपनी लिखना जरूरी होता है जबके सारवजनी कमपनी के लिए नाम के अंत में केवल लिमिटेड श्रब्द लिखना ही परियाप्त है तो बच्चो जैसे कि हमने देखा कि जब हम कमपनी संबंधी लेखे करते हैं तो कमपनी के अंतरगत जो सबसे महत्तुपूर्ण बात हम को सुनने को मिलती है वो है अंश जिसके बारे में हम संद शेप में इसके अर्थ को लगबग जान चुके हैं अब हम इसको वस्तार से जानेंगे कि अंश क्या है इसके प्रकार क्या है और अलग अलग अंशों की जो प्रकार होते हैं किस तरह के होते हैं क्या उनकी लाब है क्या उनमें हानिया है तो आए सबसे पहले हम अंश के बारे में जाने अंश याने की शेयर वास्तों में जब कोई कंपने स्टार्ट होती है तो कंपनी को एक बहुत बड़ी मात्रा में पूंजी के जवरत होती है अब यह जरूरी नहीं है कि कंपनी का जो स्वामी है उसके पास वो पूरी की पूरी पुंजी हो तो वो अपनी इसी पुंजी की राशी को अलग-अलग लोगों से छोटी-छोटी मात्रा में छोटे-छोटे टुकड़ों में एकत्र करता है यही छोटे-छोटे टुकड़े अंश कहलाते हैं यहीं कि शेयर कहलाते हैं हिस्सा यह भाग अलग-अलग भाग जो मिल प्राइब करने जा रही है और इसको जो पूझी चाहिए वो चाहिए लगबग इसको दस लाख रुपए अब दस लाख रुपए इसके पास नहीं है यह जनता में अपने शेयर बेचेगी यानि कि लोगों से को अलग-अलग हिस्सों में वो शेयर बेचकर उनसे वो धनराशी एकत्र करेगी अब इस कंपनी की जो दस लाख रुपए की पूंजी है वो कई हिस्सों में अंशों में बटी हुई होगी जैसे कि उदाहरं के तोर पर हम यहाँ पर देख रहें कि माल लेजिए यह जो दस लाख रुपए की राशी है यह दस हजार अंशों में विभक्त है और एक अंश जो है वो सो रुपए का है तो इस प्रकार जब यह दस अजार अंश अलग अलग लोगों बहुत सारे लोगों में जो जितनी भी मात्रा में वो अंशों को खरीदना चाहे वो खरीद लेंगे और प्रतिश एयर्स पर जब सो रुपए प्राप्त हो जाएंगे अब कुल मिलाकर कंपनी को 10 लाख रुपए की जो पुझे की राशी है वो उसके पास एक अत्र हो जाएगी अब अगर हम अंशों के बारे में बहुर अच्छे से जानने की कोशिस करें कि शाब्दिक रूप में हम अर्थों की शाब्दिक रूप में हम अंश को कैसे परिभ भाश्याओं को देखते हैं कि न्यायदिश लिंडले के अनुसार पुझे का वह अनुपातिक भाग जो हर सदर से लेता है अंश कहलाता है श्री S.N.D.P. योगिम के अनुसार अंश से आशय कंपनी की पुझी में एक भाग से है भारतिय कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 284 के अनुसार अंश से आशय एक कंपनी को अंश पुझी के एक भाग से है और इसमें इसकंद भी शामिल किया जाता है तो आपने देखा कि किस प्रकार अलग-अलग विद्वानों ने अंशो की अलग-अलग परिभाशाय दी है अब आईए हम देखते हैं कि अंशो की प्रकृती क्या है यानि कि विशेस्ताओं के अधार पर हम अंशो को और अच्छे से परिभाशित कर सकते हैं और अच्छे से समझ सकते हैं तो सबसे पहली बात तो ये कि हस्तांत्रित करने वाली संपत्ती है यानि कि इसके एक महत्पुर्ण विशेस्ता ये कि इसको ट्रांसफर किया जा सकता है मान लेजिए जैसे कि हम उदारन देख रहे थे कि ABC कंपणी के 10,000 शेयर हैं जो कि 100 रुपय वाले अंशो में विभाकत हैं अब इसमें से कोई एक वेक्ति जो है D वो इसके 5000 शेयर को खरीद लेता है तो 5000 अंशो की राशी तक के लिए ये उस कंपणी में अपने अंशो को खरीदता है उस सिस्तिति को वो ग्रहन करता है अब वो चाहे तो इस 5000 अंशो को किसी और अनिवेक्ति को बेच सकता है या हस्तांतरित कर सकता है तो अंशो की प्रकृती हस्तांतर नहीं होती है दूसरा हम इसके बारे में कह सकते हैं कि माल की तरह है जैसे गुट्स वस्तू जो होता है जिसको हम माल की बारे में जब हम उस गया है वास्तो में देखा जाया तो वस्तोविक्रे अधिनाम 1330 के अंतरगत इसको माल के रूप में परिभाषित किया गया है । तिसरा यहां पर हम दीखते हैं कि इसका क्रे Honor Cash भी किया जा Esperya सकता है अब क्योंकि हस्ता diverणी है माल भी मान लिया गया यानि कि इसका आसानी से क्रेक किया जा सकता है आगे आने वाले इसी अध्याय में आगे आने वाले वीडियो में हम देखेंगे कि किस प्रकार अंशो को खरीदा वा बेचा जाता है इसी तरह हम देखते हैं कि इसको गिर्वी भी रखा जा सकता है जिस तरह हम अपनी अन्य संपत्यों को गिर गलग प्रकार भी होते हैं तो आयों देखते हैं कि अंशो के कौन कौन से प्रकार होते हैं अंशो को यहां पर मुख्य रूप से दो भागों में बाटा गया है समता अंश यानि की एकवशेर और पूर्वा तो वो अपने आप में कई तरह के अंशों में विभक्त होते हैं जैसे कि साधारण या असंचाई पूर्वाधिकार अंश दूसरा संचाई पूर्वाधिकार अंश तीसरा परिवर्तनिय पूर्वाधिकार अंश चौथा आप परिवर्तनिय पूर्वाधिकार अंश पाच्व शातवा भाग युक्त पूरवाधिकार अंश और नवा प्रत्याभूत पूर्वाधिकार अंश पूरवाधिकार अंश के इन विभनी प्रकारों को आगे आने वाले वीडियो में हम बहुत अच्छे से explain करके समझेंगे फिलाल हम यह आपर यह जान लेते हैं कि समता अंश क्या है तो समता अंशों को ही साधारन अंश यानि कि equity share बोलते हैं अब जैसे कि नाम से इस परस्ट है यह वो अंश होते हैं जो साधारन होती है हाला कि इन पर लाभांश मिलता है पूर्वाधिकार अंशों की भाती लेकिन इन पर लाभांश प्राप्त करने का पूर्वाधिकार नहीं होता पहले कंपनी पूर्वाधिकार अंश धारियों को लाभांश बाटती है और उसके बाद जो बचता है वो समता अंश धारियों को मिलता है तो कुल मिला कर यह साधार Tech कहे सकते हैं इनके अर्थ को और अच्छे से समझने के लिए आए आहिया हम समतंच की विश्यिस्ताओंगे रहिए सबसे पहले इ besl coup मत देने का दिकार है हाला कि यह साधारन आंशभारि हैं इनको पूरवा दिकार Kenn rush मिलेगा लेकिन कि कंपनी में अगर कोई सभा है कोई प्रस्ताव पारित करना है तो वहाँ पर समता अंजुधारियों को मत देने का अधिकार दिया गया है। दूसरे इनके विषयसता ये कहिए जा सकती है कि लाभांश की दर इनमें निश्चित नहीं होती है. कितना लाभांश देना ये निश्चित नहीं होता है. पूर्वा धिकारी अंशिधारियों को लाभांश दे देने के बाद फिर कंपनी की क्या स्थिती है या कितना वो ग्रोथ कर रही है इस पर डिपेंट करता है कि समता अंशिधारी जो है उनको कितना लाभ का हिस्सा देना है तीसरी इसकी विशेस्ता ये कही जा सकती है कि पूर्वा धिकारणश धारियों को लाभाणश देने के बाद फिर इनका नंबर आता है जैसे कि हम अभी तक देखता है समापन पर पूंजी का हिस्सा होता है वह वापस की जाती है ठीक इसी तरह से भुकतान जो होता है वो भी इनको पूर्ण जो पूर्ण जी का जो भुकतान इनको करना होता है वो भी समापन के समय ही किया जाता है एक इनकी मातपूर विशेस्ता ये भी कही जा सकती है कि अगर कमपनी को किसी दशा में लाब होता है तो प्रतिवर्ष लाब देना इनके लिए अनिवारे नहीं है करता है कि कंपनी के वास्तविक स्वामी होते हैं क्योंकि वास्तों में हमने पहले भी देखा कि जो कंपनी का स्वामी होता है कंपनी का जो मालिक होता है वो कंपनी के साहसी के रूप में कारे करता है उसकी जो आय का जो इसका हिस्सा होता है वह एक्चुली निश्चित नहीं होता है कि उसको कितनी आया कितना लाभ मिलेगा वह अन्य साधनों को बाटने के बाद ही लाभ प्राप्ते करता है तो ठीक उस 2 में सम्थाइश्थारे और ये सारे स्थित्य ऐसी है जो इसानीं आप अगर हम बात करें कि सम्ता अंशो के लाव किया है हाला कि इनके विशेस्ताओं को देखकर इनके प्रकृति को देखकर ऐसा लगता है कि पूर्वा धिकार अर्षिधारी जो है वो ज्यादा अच्छे हैं उनको ज्यादा लाप राप्त होता है समतार अर्षिधारियों को नंबर बाद में आता है लेकिन अपने आप में इनके देने के लिए कंपनी जो होती है वो बाद दे नहीं होती है ठीक इसी तरह एक विशेस्ता एक लाव इसमें ये भी होता है कि आय पर अधिकार होता है मत दे सकते हैं अपने विचार प्रस्तुत कर सकते हैं और साथ ही साथ पूंजी प्राप्ती में भी सरलता होती है मतलब इनका जो मूले होता है वो अन्य देवताओं का खुक्तान कर लेने के बाद लास्ट में जो बचता है वो बहुत आसानी से इनको वापस कर दिया जाता है दूसरी तरफ अगर हम बात करें इनके हानियों की जहां एक और इनके कुछ लाब है वही दूसरी इनके कुछ हानिया भी है जैसे कि हम यहाँ पर ही कह सकते हैं कि समता अंशधारी जो होते हैं वो कंपनी के संचालन में कई बार बाधा उत्पन करते हैं होते हैं यहाँ पर कि अंशो कहा मां करी तो यह समता अंशो की निर्गमन में इतनी सारी वैधानी कौफ चारिक नहीं पानून होते हैं कि समतांशों के निर्गमन में कठिनाई आती हैं ये इसके एक खानी है वैसे ही बात करते हैं लाभों की अनिश्चिता कि तो जैसे कि हमने देखा कि पूर्वा धिकार अंश्धारियों को लाभांश देने के बाद जो बचता है ये लेंदारों को भुक्तान करने के बाद जो यहां पर यह देख सकते हैं कई बार इनको पूरवा दिकार से लाप भी प्राप्त होता है लेकिन अनिश्चित्ता जो है वो वनी रहती है दूसरी अगर हम बात करें लाभांश की तो इनकी जो लाभांश की दर होती है वो पूर्वा धिकारी अंशिधारियों के पिक्षा अधिक होती है इस condition में हम क्या सकते हैं कि समता अंशिधारियों के लिए तो इलाब के बात है लेकिन अगर हम कमपनी के दिश्टी कोंट से देखते हैं तो कहीं न कहीं यहाँ पर कमपनी को हानी हो सकती है अगली अगर हम बात करें सट्टे बाजी की तो यह जो दर होती है बजार मूले जो होता है अंशो का इस पर जो होती है लगातार घटने या बढ़ने की जो प्रवर्ती होती है उस पर सट्टे बाजी की संभावना भी बनी रहती है तो यह तो हमने बात कही समता अंशो की अब अगर हम इसके दूसरे स्वरूप पर जाए याने कि पूर्वा धिकार अंश तो देखते हैं कि पूर्वा धिकार अंश क्या है अब इसमें भी जैसे की नाम से इस पस्ट है और दूसरी बात हमने जब समता अंशो की बारे में ज तो इस आधार पर हम पूर्वा धिकार अश्यों को कुछ हाट्य समझ गए हैं का जिंको याना कम्पनी के लाब का जो हिस्सा होता है कम्पपनी की लाव में इन अंशिधारो का पहले इनको वित्रित किया जाता है जो बचता है उसके बात करें पूरवाथिकारी अंशो की विशेस्ता तो गैंकु प्रकृति की तो सबसे पहले विशेस्ता या आती है कि लाभांश की दर इनको में निश्रित खोन करता है लेकिन पूरवाथिकार के पहले साहिक है कि यहां पेहले साहिक। दूसरा सम्तिवा धिकार अंश्व के दिनना के दिकार को झाथ कि इसे तरह अगर बात करें मत देने की अदिकार होता है लेकिन यहां है कर समषधारों क्या-सर और च्साय थियुक्त क्यानेशरा का बते हैं फिर भी मिलस्ता Vouetab लेकिन यहां Unter है लावांश का निश्चित किया हूं वैसा ही अतना ही प्रतीशत मिलता जब्कैं गूतिया MEANS है उती है झाल की अनिश्चित होती है अगर अच्छी ग्रोथ है कंपनी की तो इनको बढ़ी हुई दर पे भी लाभांश दिया जा चुका है जब हम इसके निमेरिकल कुशन बनाते हैं तो हम देखते हैं कि जब समता अंशो की बात आती है तो वहां पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वो केवल समता अंश होते हैं लेकि प्रतिशयत पूर्वा दिकार अंश मतलब कि इन पर लाभांश की जो दर है वो पूर्व में निश्रित की जा चुकी है कि 6 प्रतिशयत लाभांश ही दिया जाएगा तो इसको हम एक प्रॉफिट भी बोल सकते हैं लॉस अफेक्टर भी बोल सकते हैं क्योंकि हानी हो या ला पूर्वा दिकार अंश के निर्गमन पर कंपनी को क्या लाभ है तो एक तो हम लाब इस कंडिशन में देख सकते हैं कि आति पूंजी करन पर नियंत्रण होता है पूर्वा दिकारी अंश जो होते हैं वह शोधन शम्ता पर इनके लोच शीलता बनी रहती कम या ज़्यादा ह हम इनको कर सकते हैं इनके निर्गमन को तो जब आती पूंजी करण की जो संभाना होती यानि कि बहुत ज्यादा शेयर इसू करके बहुत ज्यादा पूंजी इकठा करने की जो कंडिशन है उस पर रोक लगाई जा सकती है दूसरा इसमें लाब यह होता है कि विन्यों का यह स् सकते हैं वैसे इसका एक लाव यह भी देखा जा सकता है कि लाभाश का पूर्वा धिकार होता है यानि कि कोई ऐसी कंडिशन अगर बन जाए कि कंपनी का की ग्रोथ ना हो या कोई अनिश्चित्ता अगर पैदा हो जाए तो वहां पर कम से कम समतार्श धारियों से तो पहले इनको लाभाश प्राप्त हो जाता है ठीक इसी प्रकार कंपनी के समापन पर लाभ यानि कि अगर कंपनी डिजॉल्व हो गही समाप्त हो गही अगर कंपनी तो वहां पर जो देताय होती है उनका भुक्तान कर देने के बाद इनको जो है वो लाभ का हिस्सा दे दिया जाता ह और ठीक इसी तरह से हम देखते हैं कि मंदी के समय जो कंडिशन बनती है जो आर्थी किस्तिती बनती है कंपनियों की वहाँ पर भी क्योंकि पूर्वा धिकार अंशिधारियों को लाभाँश मुक्तान का पूर्वा धिकार होता है तो उस कंडिशन में भी ये पहले ही अपना राप्त कर लेते हैं तो जहां एक और पूरवर धिकार अंश के बहुत सारे लाब मिलते हैं कमपनि को वहीं दूसरी और बहुत सारी हानिया भी देखने अपनी को जादा लाब हो या कम लाब हो या हानी हो हर कंडिशन में जो भी रेट ऑफ डिविडेंट निरधारित किया जा चुका है लभांश की दर जो निरधारित की जा चुकी है उतना लभांश तो उनको देना ही पड़ेगा तो कुल मिला करम कह सकते हैं कि स्थाई भार की हानी भी उठानी पड़ सकती है या कम लाब हांश प्राप्त होता है क्योंकि पहले पुर्वा अधिकार अधिकार को भुक्तान करना होता है तीसरी एक हानी यह कही जा सकती है कि कंपनी पर मता अधिकार का अधिकार इनको नहीं होता है तो बहुत बड़ा यह कहा जा सकता है मुद्दा है कि मताधिकार का अधार नहीं होता यानि कि कमपनी के वास्तिविक सदस के रूप में नहीं हो पाते हैं कि वाल अपना इनकी जो राशी होती है वो इसको विन्योजित करते हैं इन्वेस्ट करते हैं इसी तरह खानी ये भी है कि कम लाभांश मिलता है इनको कई बा जो होती है कि कितना उनको लाभानश मिलना है बढ़ी हुई दर पर बढ़ी हुई ग्रोथ पर कम्पनी अच्छा ग्रोथ कर रही है तो उनको कई बार पूरवा धिकारा अशिधार्यों से कहीं ज़ादा लाभानश प्राप्त होता है। और ऐसी कंडिशन में जो पूरवा थिकार अंशिधारी है उनको हानी का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि उनकी जो लाभांश की दर होती है वो पहले से ही नरधारित कर दी जाती है तो ये एक हानी कहीं जासकती है अब जैसे कि हमने बात करी है इसी तरह हम देख रहे हैं कि प्रबंध में भाग लेने का अधिकार भी इनको नहीं होता है। अगर कोई राशी बचती है तो उसमें पूर्वा दिकार अंशिधारी होते हैं उनको हिस्सा प्राप्त नहीं होता है। पूर्वा दिकार अंशों में सबसे पहला जो अंश है वो है संचाई पूर्वा दिकार अंश। क्या होता है कि किसी वर्ष अगर कंपनी को लाब नहीं हुआ तो उस वर्ष का जो लाब का हिस्सा होता है। पहले से ही क्योंकि रेट ऑफ डिविडेंट निर्धारित हुआ रहता है लाब अंश की जो दैर होती हो पहले से निर्धारित हुई रहती है। तो इस कंडिशन में अगर किसी वर्ष लाब नहीं हुआ है तो उस वर्ष किसी पूरवधिकारी अंश धारी के लाब का जो हिस्सा है वो संचित हो जाता है और आगामी वर्ष में वो जुड़ कर मिलता है। तो कई पूरवधिकारी अंश संचाई प्रवित्ती के होते हैं। दूसरा इसका प्रकार है असंचाई पूरवधिकार अंश जस्ट अपोजिट इनमें अगर किसी वर्ष लाब नहीं हुआ तो उस वर्ष की जो उनकी लाभांश की राशी होती है वो वहीं पे समाप्त हो ज अलकुल नाम से इस पस्ट है कि यह जो अंश होते हैं इसमें कुछ निश्यत नियम और शर्तों के आधीन इनको परिवर्तित किया जा सकता है दूसरे अंशों में इसके अलावाद जो चौथा प्रकार है आप परिवर्तिनी पूरवधिकार अंश इनको किसे भी शर्त या न जिनका किया जा सकता है वास्तों में ऐसे शोधन एक निश्यत आधी के बाद किया जा सकता है लेकिन कुछ अंश ऐसे होते हैं जो अशोध या अविमोचन शील पूरवधिकार अंश कहलाते हैं जिनका शोधन किसी भी कंडिशन में नहीं किया जा सकता है ठीक इसी प्रकार अगला प्रकार ये हैं भागित या भाग युक्त पूरवाधिकार अंश जिसके बारे में जिनने निशित दर के अत्रिक्त लाभ पर और अत्रिक्त लाभ आशं पर निरगमित किया जाते हैं इन्को सक्ताने इनको मिल अब हमने देखा कि सम्तांश किया है इसकी कौन-کौन से श्यायन कौन-कौन से लाभ है कौन-कौन- Caleb है ठीक उसी तरह पूर्वधिकार आंश के बारे में भी हमने काफ़ेवस्टार से जाना अब तो अब दोनें अंतर निकालने का प्रयास करें तो आए देखते हैं कि सम्ता अंश और पूर्वदिकार अंश में अंतर क्या क्या है